नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, एक सामने न्यूज आ रहा है जिसके मुताबिक IMF ने कहा है कि दुनिया का 2023 में होने वाले सारे ग्रोथ का अकेला 15% हिस्सा भारत में होने वाला है। यानी इंडिया global economy का कहीं ना कहीं केंद्र बनने वाला है 2023 में। और IMF ने कहा है इंडिया ही world economy सुधारेगा। इस प्रकार के आप न्यूज देख सकते हैं। IMF ने उम्मीद की है कि इंडिया ही global economic revival के पीछे वो शक्ति होगी। तो क्या है ये पूरा न्यूज आज की क्लास में कवर करेंगे, साथ ही साथ किस मॉडल पे IMF काम करता है उस पर भी चर्चा करेंगे, और उसके सिवा एक सेकंड पार्ट इसका इस वीडियो का क्या बनने वाला है उसके बारे में भी आज बात करेंगे। पर इससे पहले आगे बढ़े आपको बता देता हूं, pathfinder बैच आपके लिए हम लेकर के आए केवल आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। नौ सौ से अधिक घंटे हैं लाइव क्लासेस के, चालीस टेस्ट प्रीलिम्स के, टेन टेस्ट मेंस के, प्रीलिम्स मेंस Interview तीनों की प्रिपरेशन करवा रहे हैं। Mains mentorship, interview guidance programme भी इसी में इंक्लूडेड है। तो आप क्या करें, निश्चिंत होकर सब्सक्रिप्शन लें, यूज द कोड पाथ या फिर pathfinder. एक जून से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, तो इसको अपने हाथ से जाने ना दे। देखिए प्राइसेस बढ़ जाएंगी, तो आठ हजार नौ सौ निन्यानवे में अभी आपको उपलब्ध हो रही हैं। तो यूज द कोड pathfinder या पाथ टू इंश्योर आपको इस कीमत पर बैचेस मिल जाएं। pathfinder अग्निपथ बैच है दोस्तों, दो हज़ार चौबीस एस्पिरेंट्स के लिए है, and this is the best batch you can get and no doubt most affordable price है। पर्सपेक्टिव सीरीज भी आपके लिए हम लेकर के आए हैं, इससे भी जुड़े रहें, देखते रहें। समुद्र मंथन फ्री टेस्ट है तेरह मई को, तो इसका भी हिस्सा जरूर बने। एक लाख के प्राइजेस भी हैं और exact UPSC pattern and timing हम फॉलो कर रहे हैं। तो दोस्तों IMF ने आइडेंटिफाई किया है इंडिया को एज अ bright spot और कहा है कि world economy में जो global growth हो रही है उसमें India will be the key contributor. तो जो इनके शब्द हैं एग्जैक्ट अगर मैं बताऊं तो IMF चीफ के जो शब्द हैं वो आपको बताता हूं। उन्होंने कहा है कि India continues to remain a relative bright spot in the world economy, यानी इंडिया आज भी world economy में एक bright spot बना हुआ है एंड अकेला पंद्रह प्रतिशत global growth जो दो हज़ार तेईस में होगी उसको कंट्रीब्यूट करेगा। दोस्तों यहाँ पे IMF ने कहा है कि इंडिया पाँच पॉइंट नौ परसेंट से ग्रो करेगा दो हज़ार तेईस में। आपको यहाँ बताना चाहूंगा चाइना पाँच पॉइंट दो परसेंट से ग्रो करेगा, यानी इंडिया चाइना से तेजी से ग्रो कर रहा है। पर यहाँ पे आरबीआई ने IMF को कॉन्ट्राडिक्ट किया था, मैंने एक वीडियो भी बनाया है उस पर। आरबीआई ने कहा था देखिए आपसे कुछ गलती हुई है, हम पाँच पॉइंट नौ परसेंट से ग्रो नहीं करेंगे, हम छह पॉइंट एक से छह पॉइंट तीन परसेंट तक से ग्रो करने वाले हैं कम से कम। तो IMF को पॉइंट बाय पॉइंट आरबीआई ने रिबटल भी दिया था। आपने कहा है कि एल नीनो होगा तो IMF IMF ने कहा था एल नीनो होगा, तो आरबीआई ने कहा देखिए इंडियन ओशन डाइपोल भी पॉजिटिव फेज में होगा तो नेट मानसून पर ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा, नॉर्मल ही रहने वाला है। इस प्रकार से एक एक point by point rebuttal RBI ने दिया था और कहा था कि देखिए सिक्स पॉइंट टू परसेंट से ग्रो होने वाला है indian economy.
यहाँ पे दोस्तों IMF ने हालांकि इंडिया की तारीफ ही की है, कहीं 5.9% को भी उन्होंने कम नहीं कहा है, उन्होंने कहा है बहुत अच्छा ग्रोथ है, bright spot है। और एशिया की बात करते हुए वो कह रहे हैं कि एशियन economy 4.6% से ग्रो करेगी और पिछले साल 3.8% से ग्रो की थी। और एशिया अकेले ग्लोबल ग्रोथ का 70% हिस्सा कंट्रीब्यूट करने वाला है। इंडिया 15% है और वहीं पे चाइना अगर आप देखें तो करीबन 25% जैसा है। तो ये नंबर्स हैं। इसके सिवा अगर आप देखें तो क्या फैक्टर्स उन्होंने कहे हैं जिस वजह से इंडिया ग्रो कर रहा है, तो IMF ने कहा है देखिए डिजिटाइजेशन का बहुत बड़ा रोल रहा है एंड जिस वजह से indian economy पैंडेमिक लो से तुरंत कहीं ना कहीं बाउंस बैक कर पाई, क्योंकि डिजिटाइजेशन हो गया तो उस वजह से आप अगर देखें तो economy में जो due to Covid related lockdowns वो पार्ट ऑफ economy जो कि एक्सेसिबल नहीं रहती, लेकिन डिजिटाइजेशन की वजह से वो सारा काम डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू हो गया। फिर वो मार्केटिंग हो, रिटेल शॉपिंग हो या फिर डेली सर्विसेज इंडस्ट्री हो, जो कंप्यूटर पे, जूम प्लेटफॉर्म पे या अन्य किसी प्लेटफॉर्म से हो सकते थे, वो उस पे होने लग गए। इसके सिवा IMF ने कहा है इंडिया की जो फिस्कल पॉलिसी है वो भी बहुत स्मार्ट है। उन्होंने कहा है कि इंडिया इस साल और अगले साल के लिए बहुत सिग्निफिकेंट कैपिटल इन्वेस्टमेंट करने वाला है। रेलवेज बन रहे हैं, रेलवे लाइंस बन रहे हैं, रोडवेज बन रहे हैं, नेशनल हाईवेज बन रहे हैं, एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, पोर्ट्स बन रहे हैं। तो इस वजह से indian economy का जो ग्रोथ मोमेंटम है वो चलता ही रहने वाला है। इसके सिवा अन्य फैक्टर्स भी हैं जो IMF ने नहीं कहे, लेकिन आप देख सकते हैं इस पर हम आने वाले दिनों में एक वीडियो भी बनाएंगे कि क्यों इंडिया ग्रो करने वाला है, वो क्या कारण है कि इंडिया एक स्ट्रक्चरल चेंज से इस वक्त गुजर रहा है और किस वजह से indian economy आने वाले दिनों में एक global economy, ग्लोबल पावर बनके उभरेगी। तो उसमें वीडियो जल्द आने वाला है, तो उसमें भी हम कंसिडर करेंगे ज्यादा डेप्थ में। लेकिन अभी देखें तो बहुत सारे इंडिया एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स वाले स्कीम चला रहा है, जैसे पीएलआई स्कीम है, ग्रोइंग सर्विसेज सेक्टर भारत का उभर रहा है, स्पेशली वो सर्विसेज सेक्टर जो कॉन्टैक्ट इंटेंसिव है, जैसे टूरिज्म, जैसे आप देखें हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री, तो वो सब कोविड में बिल्कुल दब गए थे, लेकिन अब वापस उभर रहे हैं। मानसून भी अबाउट नॉर्मल होने वाला है। तो ये सारे फैक्टर्स भी हैं जिस वजह से इंडिया इस साल और अगले साल ग्रो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं IMF कौन से मॉडल का इस्तेमाल करता है। IMF दोस्तों एक मैक्रो इकोनॉमिक मॉडल का इस्तेमाल किया है जिसके द्वारा इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रोजेक्ट कर रहा है। इसका नाम है प्लैट्जर एंड पेरूफो मॉडल। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं, जोसेफ प्लैट्जर, मार्सेल पेरूफो दोनों के दोनों ही इकोनॉमिस्ट हैं, ब्राउन यूनिवर्सिटी से, बहुत यंग है।
2021-22 के पीएचडी कैंडिडेट्स हैं। पीएचडी इन्होंने किया है 2021-22 में, हो सकता है मुझसे भी छोटे हों, यानी बहुत यंग इकोनॉमिस्ट है। और देख सकते हैं इन्होंने कितना बड़ा मार्क क्रिएट कर दिया है आज के global economy में कि इनका जो मॉडल है वो IMF इस्तेमाल कर रही है ग्लोबल इकोनॉमीज के ग्रोथ को प्रोजेक्ट करने के लिए। तो आप भी इनसे इंस्पायर होकर कुछ ऐसा कर सकते हैं, जिस भी फील्ड में है उसमें अपना मार्क बनाना बिल्कुल ना भूलें। तो इन्होंने जो मॉडल बनाया है प्लैट्जर एंड पेरूफो ने, उसमें अलग-अलग फैक्टर्स को कंसिडर किया गया है जब बात होती है कोई कंट्री ग्रो करेगी या नहीं, जिसमें एक है फॉरेन डेवलपमेंट्स कैसे हो रहे हैं, जिस वजह से उस देश में जो इंटरेस्ट रेट है वो कैसे जाने वाला है, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, उस देश में जो कैपिटल फ्लोज हो रहा है, है ना, जो एफडीआई आ रही है, जो एफआईआईज आ रहे हैं, जिस प्रकार से वो आ रहे हैं वो कैसा हो रहा है, उसको भी मॉनिटर किया जाता है। डेमोग्राफिक डेवलपमेंट कैसा है, economy में जहां पे जो लोग रह रहे हैं, जो economy में कंट्रीब्यूट करेंगे वो क्या यूथफुल है, यानी वो और भी ज्यादा वैल्यू एडिशन करने वाले हैं economy में, या फिर वो पॉपुलेशन सिनाइल हो गया है, वहां पे वृद्ध ज्यादा हो गए हैं, तो वहां पे कहीं ना कहीं economy में उनकी लाइबिलिटीज बढ़ जाएंगी, हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर बढ़ने वाला है, तो उस प्रकार से भी कंसिडर किया जाता है। इसके सिवा इनइक्वालिटी कैसी है इनकम की, जो शेयर ऑफ इनकम है रिचेस्ट 10% को कितना जा रहा है और बाकी के 90% को कितना जा रहा है। इसके सिवा पेंशन के रिप्लेसमेंट रेट्स क्या है और ये सारी चीजें भी होती है। लेबर शेयर कितना है, कितने लोग लेबर पार्टिसिपेशन कर रहे हैं, तो वो रेट्स क्या चल रहे हैं, गवर्नमेंट का डेट कितना है, पब्लिक एक्सपेंडिचर कितना है, तो इन सबको कंसिडर करके IMF इन कंट्रीज की इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रोजेक्ट करता है। तो प्लैट्जर एंड पेरूफो मॉडल है ये। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। बाकी सेकंड पार्ट इसका आने वाला है जिसमें हम इंडिया क्यों अनस्टॉपेबल बन रहा है उसको कवर करेंगे, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा अगर आप उसके बारे में जानना चाहेंगे तो। दोस्तों pathfinder बैच है, आपको बता देता हूं 1 जून से स्टार्ट हो रहा है, 900 से अधिक घंटे हैं एंड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, पिन्ड कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाएं जाके एनरोल कर लें, इसको अपने हाथ से जाने ना दें क्योंकि प्राइसेस बाद में बढ़ जाएंगी।